Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी आज की हमारी वीडियो है इस तरह की ब्लैंकेट होते हैं जो देखिए पहले थोड़े से चलते थे, अब तो काफ़ी अच्छा आ, मतलब शलीन वगैरह में और आने लग गए हैं। तो उनको भी फेंकना किस लिए है, तो उनको रीयूज़ को लेकर आज का हमारा आइडिया है, काफ़ी मज़ेदार है और वीडियो को आप फुल वॉच करना। तो जी चलते हैं, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो इधर जी नाप लेना है, देखिए तो ये ना बड़ा सारा है जैसे ब्लैंकेट, तो इसको हम काफ़ी सारी डीआईवाई में घर की चीज़ों में यूज़ करेंगे, कुछ ना कुछ इनका ज़रूर बनाएंगे, बिल्कुल भी नहीं हम ख़राब जाने देंगे। तो जी जैसे मेज़रमेंट है, ऊपर से पंद्रह की निशान लगा लेना है सेंटीमीटर का और बाकी बीस बीस का। तो इस तरह हमने ना टोटल तीन मतलब निशान लगाने हैं। या फिर आप ऐसे ना एक तकिया रख लीजिए अपना, जो भी घर में होता है उसको एक बार मैंने ऐसे लगा लिया है और मतलब उस तरह के तीन तकियों का मतलब हमें कपड़ा चाहिए। और साइड में ना इस तरह वो भी आप निशान लगाकर देख लीजिए, नहीं तो मैं ऐसे मतलब तकिया रख के अंदाज़ा लगाना सौखा है। तो आज हम सोफ़ा कम बेड बना रहे हैं जी, जो कि बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है। तो हम इस तरह की चीज़ें बना सकते हैं, ये हमारे जो पुराने पड़े हुए कंबलों से। तो इस तरह देखिए जी साइड में कट कर लिया, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ेंगे क्योंकि आ, हमने स्टिचिंग करनी है तो वो थोड़ा सा कपड़ा अंदर जाएगा। तो अब जी बिना हमारे सिलाई मशीन के सारा हाथ से ही हम काम करेंगे सुई धागे से। बट ये ख्याल रखना है कि हमने थ्रेड है वो मोटे वाला लेना है और सुई भी हमने मोटी वाली लेनी है। तो इतनी मजबूती का काम हो जाएगा जी, काफ़ी सालों तक ये कहीं नहीं जाने वाला, आपका खूब चलेगा। तो जी इधर आ, पेन या पेंसिल या मार्कर से या चौक से निशान लगा लीजिए ताकि हमें दिखता रहे कि हमने स्टिचिंग सुई धागे से कहाँ कहाँ करनी है। तो टोटल थ्री पार्ट में डिवाइड हो गया ये हमारा, जैसे मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में भी, मतलब तीन तकिए रख कर देख लीजिए, या फिर जी पहला बॉक्स है ना रेड वाला, वो हमने लिया है पंद्रह सेंटीमीटर और दो हैं वो हैं हमने बीस बीस सेंटीमीटर के, ठीक है जी। तो निशान मैंने लगा रखा है, आपको इस पर दिख नहीं रहा बट मुझे दिख रहा है, और मैं उसके ऊपर ऊपर ही इस तरह हम टाका सा लगाएंगे सुई और धागे से। तो जी काफ़ी इजी है बिल्कुल, देखिए हर कोई इसे बना सकता है। जैसे मैंने बताया है कि जिसे मशीन नहीं चलानी आती तो हमारा ये आइडिया है सुई धागे का ही। तो जी देखिए काफ़ी बच्चों की छुट्टियां हुई थी, हम बाहर जाना भी बच्चों को अलाउड नहीं करते, बट ऐसी चीज़ें बच्चों को बना के दीजिए, साथ में हमारे पुराने ब्लैंकेट का ही रीयूज़ हो जाएगा जी, रिसाइकलिंग हो जाएगा और बच्चे भी हमारे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। और ये चीज़ें हम देखिए घर पे पड़ी हुई भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो जी अब एक साइड तो जैसे ना कंबल हमने ये फोल्ड किया था तो वहाँ से तो स्टिचिंग करने की ज़रूरत नहीं, और जो आगे का पासा है जी, वो चीज़ मतलब ओपन ही है, वहाँ से हमने फिलिंग करनी है भी जो फटे पुराने कपड़े होंगे जो भी उसकी, और उनका भी रीयूज़ हो जाएगा। और जी एक साइड से ना, साइडें हैं जो जिन पे हमने कट मारा है, वहाँ से हम सुई धागे से स्टिचिंग करेंगे। तो जी हमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो एक साइड स्टिचिंग हो चुकी है और अब है ये इधर की साइड भी बस इस तरह सुई धागे से हम कर देंगे। तो सुई धागे से जी इजीली हो जाता है। मोटी वाली रील होती है वो इजीली मोटे कपड़ों में जिससे हम रजाइयों वगैरह के मुंह सिलते हैं और तो जी इजीली उससे बहुत ही ज़्यादा जल्दी होता है। तो ये देखिए जी, और देखने में भी कच्चे टाके की जैसे कढ़ाई आती है उस तरह की कढ़ाई मतलब आएगी, तो देखने में बिल्कुल गंदा नहीं लगेगा। और आप चाहें तो ना साथ का थ्रेड भी ले सकते हैं, जैसे रेड कलर का है ये, इस पे यूज़ हुआ है तो हमारा ये थ्रेड बिल्कुल नहीं दिखाई देगा। तो ये हो चुके जी साइड्स है, ये भी मैंने सील दी है। तो टोटल थ्री साइड से हमने स्टिच कर दिया है। ये देखिए अब जी जो भी मेरे पास बेकार पड़े कपड़े, कतरन हैं जिनका बिल्कुल यूज़ नहीं होता, हमारे ऐसे डस्टिंग वगैरह में जाते हैं, तो उन कपड़ों को हम इधर से जो हमारा खाली, ये देखिए यहाँ से ओपन रखा हुआ है, तो इधर से स्टिच कर देंगे, सॉरी इधर से फिलिंग कर देंगे कपड़ों की। और अगर आपके पास कोई कॉटन वगैरह है, फटे तकिए वगैरह हैं, तो आप कुशन वगैरह वो आप डाल सकते हैं। बट मेरे पास कपड़े काफ़ी मात्रा में थे, तो जी तीनों में बस इस तरह हमने डाल देना है। जितना आपने फूला फूला सा रखना है मतलब उतना उतने आप इनमें कपड़े डाल लीजिए। ठीक है जी। तो ये हमारा बहुत ही बढ़िया देखिए सोफ़ा कम बेड बन जाएगा। तो इसको ये देखिए जी भर चुका है हमारा बढ़िया से। तो एक साइड से तो जैसे फोल्डिंग हुई थी, हमने चादर की कर दी थी, और तो वहाँ स्टिचिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और दूसरी साइड से अब बस जी हम मुंह सील देते हैं बढ़िया। और ये जी वॉशेबल है, आप इसको जैसे मर्जी वॉश कीजिए कपड़े निकाल कर, ठीक है जी। फिर हम इसको दोबारा से कपड़ों को फील कर सकते हैं। तो इस तरह जी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हमारी मज़ेदार चीज़ बन जाएगी और बच्चे भी खूब इस चीज़ से इंजॉय करेंगे। तो जी इस तरह के अगर ब्लैंकेट आपके घर में या कोई बेड की चदरें पड़ी हैं तो आप उनको इस तरह यूज़ कीजिए। तो ये देखिए जी स्टिचिंग हमारी हो चुकी है सारी। मुंह इधर से मैंने सिल दिया है जहाँ से अपने हमने कपड़े फिलिंग किए थे। तो अब मैं आपको इसे रख कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए जी नीचे से दोनों दो हिस्से फोल्ड हो गए और ऊपर हमारा जैसे ढो है तो वो इस तरह एक ऊपर की साइड लग गई।
तो जी इस तरह हमारा ये सोफ़ा कम बेड बन जाता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और इसको घर के किसी भी कॉर्नर में हम रख सकते हैं और देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। कॉम्बिनेशन कितनी अच्छी लग रही है जी रेड के साथ ऑल ओवर तो ये बहुत ही बढ़िया लग रही है देखने में। तो आप ये देखिए बच्चा <laughs> छोटे वाला कितना खुश हुआ है इसे देखकर तो बोल रहा है, मम्मा, मैं इस तरह इसको यूज़ करूँगा और मैं इसको इस तरह भी यूज़ कर सकता हूँ। <laughs> ठीक है जी, हम मतलब इस तरह टाइप से यूज़ कर सकते हैं। फिर देखने लग गया, मम्मा, मैं इसको पूरा खोल कर भी यूज़ कर सकता हूँ। तो I hope जी आपको आज की वीडियो आइडिया अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।